दोस्तों, जल्दी से आप अपने चैनल Our Guruji को सब्सक्राइब करें और इस घंटी पर क्लिक कर दें ताकि आपको पता चल जाए कि आपका इंग्लिश का पीरियड शुरू हो चुका है।
हेलो एवरीवन, कैसे हो बच्चों? I hope सभी बहुत बढ़िया होंगे। तो बच्चों आज हम लोग करेंगे Poet Lover और Birdwatcher poem को, ठीक है। तो ये रिसेंटली राजस्थान यूनिवर्सिटी के सिलेबस में ऐड की गई है। वैसे तो ये डिफरेंट यूनिवर्सिटी के सिलेबस में आपको मिल जाएगी, तो सभी के लिए बेनिफिशियल हो जाएगा। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग पोएम। पहले थोड़ा सा ऑथर के बारे में देख लेते हैं। ऑथर कौन है? Nissim Ezekiel. ऑथर है Nissim Ezekiel, जो कि बेसिकली इंडियन ज्यूइश राइटर हैं, एक्टर, क्रिटिक ये रहे हैं। मतलब 1924 में जन्म हुआ था, 2004 में डेथ हो गई थी, ठीक है। तो राइटर, एक्टर, क्रिटिक तीनों रहे हैं और साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है इनको, ठीक है। लेटर डे सैल्म्स के लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है और ये मिला है 1983 में। इनकी इंपॉर्टेंट पोएम्स जो ज़्यादातर पॉपुलर हैं एक्चुअल में वो नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन, ठीक है, एंटरप्राइज, ये तो सब नहीं पढ़े होंगे, बैकग्राउंड ग्रेजुअली, ये जो पोएम्स हैं ये ज़्यादा पॉपुलर हैं इनकी। और परंतु बेसिकली हम देखा जाए तो जो Poet Lover Birdwatcher है वो आज हम पढ़ने वाले हैं। और ये पहली बार पब्लिश हुई थी 1965 में, जो कलेक्शन था इनका फोर्थ कलेक्शन था एग्जैक्ट नेम, इसमें पब्लिश हुई थी फर्स्ट टाइम ये, ठीक है। अब कुछ क्रिटिक्स हैं वो एक्चुअल में Nissim Ezekiel को मॉडर्न इंडियन इंग्लिश Poetry का फादर भी कंसीडर करते हैं। क्या करते हैं? Father of modern Indian English poetry, यानी कि आधुनिक भारत की जो Poetry है इंग्लिश में लिखी जाने वाली, उसका फादर मानते हैं कुछ क्रिटिक्स इनको, ठीक है। तो ये हो गया हमारे ऑथर के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम शुरू करते हैं poem Poet Lover and Birdwatcher, ठीक है। It's a nice poem, बढ़िया पोएम है, चलो ट्राई करते हैं समझने के लिए। To force the pace and never to be still is not the way of those who study birds और वुमेन। तो क्या बोल रहे हैं Poet? स्ट्रेट अवे एक्चुअल में देखा जाए ना, उन्होंने तीन लोगों को कंपेयर किया है, Poet को, Lover को और Birdwatcher को। एक्चुअल में देखा जाए तो Poet कविता लिखने की कोशिश कर रहे हैं, परंतु एक कविता लिखने के लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, किस तरीके से लिखी जानी चाहिए, क्या जल्दीबाजी में लिखी जानी चाहिए या फिर एक पेशेंस के साथ में लिखी जानी चाहिए, वो एक्चुअल में इस चीज़ को कंपेयर कर रहे हैं। एक Poet एज ए Poet, क्योंकि वो खुद कविता लिखने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो एज ए Poet इस चीज़ का कंपेरिजन कर रहे हैं किससे, एक Lover और Birdwatcher से, ठीक है। तो देखो वो बोल रहे हैं to force the pace and never to be still is not the way of those who study birds और विमेन, यानी कि आप जल्दीबाजी करें, टू फोर्स द पेस, यानी कि बेसिकली चीज़ों को एक तो अपने स्पीड से होने दें। एक होता है ज़बरदस्ती काम नहीं हो रहा फिर भी उसको करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि बहुत जल्दीबाजी दिखा रहे हैं, ठीक है, बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं। नेवर टू बी स्टिल, बिल्कुल आप में पेशेंस नहीं है एक जगह बैठ के, या फिर बोल सकते हैं नेवर टू बी स्टिल का मतलब यहाँ पर कि आप में पेशेंस नहीं है बेसिकली, या आप बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहे हैं, ठीक है, बहुत जल्दीबाजी कर रहे हैं, बहुत बेचैन हो रहे हैं। And is not the way of those who study birds और विमेन, और ये तरीका बिल्कुल भी नहीं है उन लोगों का बेसिकली जो बर्ड वॉचिंग उनका पैशन है, इस बर्ड्स को स्टडी करना उनका पैशन है, ये उन पे बिल्कुल लागू नहीं होता, ना ही उन पे लागू होता है जो Lover हैं और विमेन को रिझाना चाहते हैं, मनाना चाहते हैं बेसिकली, ठीक है, यानी विमेन को कोर्ट करना चाहते हैं। तो this is not a way of both bird watchers और विमेन लवर्स बेसिकली, क्योंकि देखो बर्ड देखना है आपको, वॉच करना है, तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, एक जगह बहुत देर बैठना पड़ेगा, आपको वेट करना पड़ेगा बर्ड कब आ रहा है, कब वो बाहर निकलेगा, परफेक्ट शॉट खींचना है, मान लो फोटो खींचनी है या फिर उसके, उसको रिसर्च करना है, जो भी देखना है, आपको बर्ड वॉच करने के लिए बड़े पेशेंटली एक जगह चुपचाप शांति से बिना शोर किए बैठना पड़ेगा। सेम वे विमेन को अगर आपको मनाना है, रिझाना है, तो आपको उस पर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते आप बेसिकली। जैसे आप बर्ड वॉच करने के लिए ज़बरदस्ती जंगल में घुस गए, अरे मुझे दिखाया बर्ड, लाओ पकड़ पकड़ लाओ, मुझे देखनी है फटाफट, अ, सीधे घोंसले भी ताकि पहुँच गए, ऐसे नहीं होता है। आपको चुपके से चीज़ें हैंडल करनी पड़ेंगी शांति से। ऐसे एक विमेन को अगर आपको ल-, उसको मतलब शो करना है कि मैं आपसे लव करता हूँ और आपको उसको रिझाना है, मनाना है, तो बेसिकली ये चीज़ आप उसे फोर्सफुली करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर अपने आप को थोपे, तो वो कभी नहीं मानेगी। She will never basically respond, वो कभी भी रेस्पॉन्ड नहीं करेगी आपको, ठीक है। तो ये चीज़ें बोल रहे हैं कि फोर्स द पेस, यानी कि ज़बरदस्ती जल्दीबाजी करना और नेवर टू बी स्टिल और पेशेंस नहीं रखना, ये दोनों चीज़ें एक्चुअल में बर्ड वॉचर्स और विमेन, इन दोनों पे ला-, विमेन को प्यार करने वाले मतलब बेसिकली लवर्स, यानी बर्ड वॉचर और Lover, इन दोनों पे लागू नहीं होती ये चीज़ें। The best poets wait for words, और इवन जो पोइट्स होते हैं, अब वो देखो Poet की बात तो, क्योंकि Poet की तो बात ही कर रहा है वो, परंतु उसने स्टार्ट बर्ड वॉचर और Lover से करी, क्योंकि उसको कंपैरिजन करके शो करना है। अब वो बोल रहा है कि best poets wait for words, कि जो सबसे, सबसे अच्छे कवि होते हैं ना, वो हमेशा शब्दों का वेट करते हैं। यानी कि ऐसा नहीं है वो जल्दीबाजी में कविता लिखते हैं कि जैसे भी बस तुकबंदी बैठानी है, कैसे भी करनी है, फटाफट टॉपिक उठ गया, हाँ लोग दस बार लाइन्स पे लिख देते हैं जैसा मन में आ रहा है वैसे, ऐसे नहीं करते। जब तक उनको इंस्पिरेशन नहीं मिलती है, जब तक उनके दिमाग में, माइंड में, दिल में ऑटोमेटिकली वर्ड्स नहीं आते फीलिंग्स के साथ में उस टॉपिक पर, वो उसको नहीं लिखते हैं। बेस्ट पोइट्स सिर्फ तब लिखते हैं जब उनको इंस्पिरेशन मिलती है, प्रेरणा मिलती है, और प्रेरणा के बाद में जब उनके दिमाग में और दिल में ऑटोमेटिकली वर्ड्स आते हैं, यानी उनको एक्चुअल में फील होती हैं चीज़ें, वो फीलिंग्स इतनी उमड़ जाती हैं उनके अंदर कि वर्ड्स खुद पे खुद निकल के बाहर आते हैं। तो बेस्ट पोइट्स उन वर्ड्स का वेट करते हैं, यानी ऐसे टाइम का, ऐसे फीलिंग्स का, ऐसे समय का वेट करते हैं। वो ज़बरदस्ती की कविता नहीं लिखते कि आज लिखनी है अभी लिखनी है, कुछ भी आया मन में वो लिख दो, ऐसे नहीं करते वो। The hunt is not an exercise of will. या हंट का मतलब basically to seek for the, uh, bird watching है, यानी कि खोजना मानो यहाँ पे, हंट का मतलब है खोजना है। द हंट या शिकार करना नहीं है। The hunt is not an exercise of will but patience love relaxing on a hill, यानी कि ये बर्ड वॉचिंग के कंटेक्स्ट में बोल रहे हैं कि जो बर्ड वॉचिंग करते हैं यह एक्सरसाइज ऑफ विल नहीं है कि जब मर्जी आए आप जंगल में निकल पड़े बर्ड को ढूँढने, ऐसे मतलब वैसा नहीं है कि भाई बर्ड कहाँ होगी मैं ढूँढने निकलता हूँ उसको लो, ऐसा नहीं होता है। But patient love relaxing on a hill, परंतु होता क्या है, ये होता है कि एक ऊँची पहाड़ी पे जैसे आप रिलैक्स कर रहे हो, है ना, आराम से वेट कर रहे हो। To note the movement of a timid wing. Timid wing का मतलब यहाँ पे मेटाफर इस्तेमाल किया गया किसके लिए, यहाँ दो चीज़ें हैं, यहाँ एक्चुअल में मेटाफर भी है और ये सिनेकडकी भी है। विंग, विंग यानी कि बेसिकली पंख। तो सिनेकडकी में क्या होता है, सिनेकडकी में ऐसा होता है कि बॉडी के किसी एक अंग का इस्तेमाल करके हम पूरे बॉडी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो या विंग का इस्तेमाल करके बर्ड की तरफ इशारा कर रहा है, ठीक है, ठीक है। और बाकी हम ऐसा बोल सकते हो, हाँ बेसिकली इसमें सिनेकडकी है, इसमें मेटाफर नहीं है, I am sorry for that, ठीक है, इसमें मेटाफर नहीं है, इसमें ओनली सिनेकडकी है, ठीक है। तो देखो, to note the movement of a timid wing, यानी कि उसने ऊपर देखो, the hunt is not an exercise of will, कि यह जो बर्ड वॉचिंग है यह कोई ज़बरदस्ती का ऐसा नहीं है कि जब मर्जी आए आप बर्ड को खोज लोगे, ऐसा नहीं हो पाएगा, ये ऐसी एक्सरसाइज नहीं है, बल्कि patient love relaxing on hill to note the movement of a timid wing, कि बल्कि क्या है, आपको उस डरे सहमे पक्षी, उस बेचारे पक्षी, उसके मूवमेंट को नोट करना पड़ेगा बिल्कुल रिलैक्स होके पहाड़ी के ऊपर, पेशेंटली, यानी बड़े धैर्य से, आराम से रिलैक्स करते हुए आपको किसी ऊँची जगह पर वेट करना पड़ेगा उस बर्ड को देखने के लिए, ठीक है, उसके मूवमेंट को नोटिस करने के लिए। Until the one who knows that she is loved no longer waits but risks surrendering, है ना। अब देखो, जब तक कि, अब यहाँ पर वो Lover की बात करने लगे कि जब तक कि किसी को ये पता ना हो किस बारे में कि वह मुझसे प्यार करती है और वो वेट ना करे तो वो खुद को रिस्क में डाल देगा। देखो एक्चुअल में ये क्या बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है एक तो पता है कि सामने वाली वुमेन लेडी है वो मुझसे प्यार करती है, जब तो आप जब चाहे मर्जी आए उससे कुछ भी बोल दो वो बुरा नहीं मानेगी, आपकी सारी बातों को सुन लेगी, आपको फिजिकल इमोशनल सारे लव भी देगी जब आपको चाहिए वो देगी, ठीक है, है, वो एक अलग चीज़ है, दैट्स ए सेपरेट थिंग, क्योंकि वो आपसे प्यार करती है। वो आपको, अगर आपको ये बात पता है कि वो प्यार करती है तब तो बातें, अ, बेसिकली ईजी हो जाएँगी, अदरवाइज़ अगर ऐसी चीज़ नहीं है ना तो फिर क्या करोगे आप, आप रिस्क में डाल दोगे आपकी चीज़ को, यानी मतलब आप अपने लव को रिस्क में डाल रहे हो, क्योंकि वो हो सकता है परमानेंटली आपको रिजेक्ट कर दे। अगर आपको ये नहीं पता है कि वो आपसे प्यार करती है और आप उसको अप्रोच कर रहे हो, जा रहे हो और ज़बरदस्ती अपनी मर्जी उस पर थोप रहे हो कि नहीं मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ, तुम्हें मेरा प्यार एक्सेप्ट करना पड़ेगा, you should be my lover, you should be my wife, सीधा सीधा जाके उसको फोर्स करो, then you are risking, you are basically risking your love prospect, आप अपने लव प्रॉस्पेक्ट को रिस्क में डाल रहे हो। तो इसका मतलब ये हुआ कि until the one who knows that she is loved no longer waits but risk surrendering, जो वेट नहीं करता है, धैर्य नहीं दिखाता है, अ, ऐसी सिचुएशन में, तो वो भैया वो तो रिस्क में डाल देगा अपने लव को, ठीक है।
In this the poet finds his moral proved who never spoke but his spirit moved. तो इन सब चीज़ों को देखते हुए Poet को अपनी ये शिक्षा मिल गई है, बेसिकली उसको अपनी मॉरल मिल गई है, यानी शिक्षा मिल गई है, उसको ये सीख मिल गई है कि who never spoke before his spirit moved, कि जब तक आत्मा आपकी स्पिरिट जो है ना वो ना हिल जाए, यानी जब तक आपको इमोशनली आपको, अ, एक्सपीरियंस ना मिले या फिर आप इंस्पायर ना हो जाए किस चीज़ से, अंतःकरण आपका जो आपका इनर सेल्फ वो जब तक उस चीज़ से किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा बोल सकते हैं आप अफेक्ट ना हो जाए, तब तक एक कवि को बोलना नहीं चाहिए, यानी कि लिखना नहीं चाहिए। कहने का मतलब है यानी कि कवि को ज़बरदस्ती कविता नहीं लिखनी चाहिए जब तक कि उसकी स्पिरिट, उसका अंतःकरण उस चीज़ को फील ना कर ले, उसको इमोशनली वो चीज़ फील ना हो जाए या फिर वो उसको इंस्पायर, बहुत ज़्यादा प्रेरणा ना मिल जाए किसी चीज़ से, जब तक उसका अंतःकरण हिल ना जाए तब तक उसको लिखना नहीं चाहिए, तभी वो लिख सकता है सही कविता। अगर ऐसे ही ज़बरदस्ती बिना किसी इंस्पिरेशन के, बिना किसी इमोशनल, अ, बोल सकते हैं, अ, इफेक्ट के अगर वो लिखना, लिखने की कोशिश करेगा तो उसकी पोएम खोखली नजर आएगी, सिर्फ ऐसा लगेगा शब्दों को जोड़ जोड़ के एक जगह रख दिया है। ठीक है, तो ये हो गया पहला स्टैंजा। तो देखा आपने कि उसने किस तरह से कभी वो Lover को बताता है कि भाई अब जब तक कि वो आपसे प्रेम नहीं करती, अगर आपने उसको ज़बरदस्ती आप खुद उसके ऊपर थोपा तो फिर आप अपने लव को रिस्क में डाल दोगे। ठीक है, और एक Lover को बहुत पेशेंटली वेट करना पड़ता है कि ठीक है आपने उसको अपनी बात बता दी है तो आपको वेट करना पड़ेगा कि वो कब रेस्पॉन्स करेगी, उसको टाइम देना होगा। You can not force yourself, uh, upon her, उसके ऊपर आप फोर्स नहीं कर सकते खुद को। ऐसे ही एक बर्ड वॉच करते वक्त आपको पेशेंटली किसी ऊंची जगह जाके शांति से वेट करना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं है कि बर्ड के पीछे भागने लग जाओ कि मैं तो बर्ड को ढूंढ के रहूँगा, ऐसे बर्ड वॉचिंग नहीं होती है। तो सेम वे Poetry भी ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती का लिख दिया कि मन में आ गया तभी लिख दिया, ऐसे खुद की मन मर्जी नहीं चलती है जब तक कि आपको बेसिकली इंस्पिरेशन नहीं मिलती है, आप इमोशनली अफेक्ट नहीं होते हैं, आप नहीं लिख पाएंगे। क्योंकि जब ये परिस्थिति होगी तभी आपके अंदर वर्ड ऑटोमेटिकली आएंगे Poetry लिखने के लिए। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं सेकंड स्टैंजा। The slow movement seems somehow to say much more. अब देखो बोल रहा है कि कई बार स्लो मूवमेंट है, स्लो मूवमेंट का मतलब पेशेंटली आप एक कदम, एक एक कदम आगे बढ़ते हैं, तो जो स्लो मूवमेंट होते हैं ना वो कई बार ज़्यादा चीज़ें बोल देते हैं एक्चुअल में। यानी क्योंकि स्लो मूवमेंट जो होते हैं ना, एक Lover के कंटेक्स्ट में क्या बताएंगे कि प्रेमिका को महसूस होगा कि ये व्यक्ति जल्दीबाजी नहीं कर रहा है, ठीक है, उसको महसूस होगा कि यह मुझे सफिशिएंट टाइम देना चाहता है, उसको महसूस होगा कि भाई, अ, यह व्यक्ति अपनी मर्जी नहीं थोपता है, वो मुझे पूरी फ्रीडम दे रहा है। तो स्लो मूवमेंट, धीरे धीरे चलना, पेशेंटली चीज़ों को आगे बढ़ने देना, उससे क्या होता है, बेनिफिट होता है। अ, वो बहुत कुछ कह देता है, वो खुद में ही बहुत कुछ कह देता है सामने वाले की पर्सनैलिटी के बारे में। ऐसे ही बर्ड वॉचिंग के बारे में स्लोली मूव करोगे तो क्या होगा, आपको बेनिफिट होगा, बर्ड्स आपको दिखेंगे क्योंकि आप नो-, बिल्कुल हिले बिना उनको तंग किए, बिना उनको डिस्टर्ब किए आप नोटिस कर पा रहे हो नेचर के बीच में। क्योंकि नेचर को अगर आप डिस्टर्ब करोगे ना तो नेचर आपको फल नहीं देगा, नेचर को आपको रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। जब नेचर को आप रिस्पेक्ट करोगे तो नेचर आपको रिस्पॉन्स देगा। ठीक है, हाँ, उसी तरीके से Poetry भी है। आप आराम से, जब तक कि आपको उस समय टाइम, उस सही समय का वेट करना होगा जब आप किस चीज़ से इमोशनली बहुत अफेक्ट हो जाए, आपको बहुत ज़्यादा दिल से पसंद आ जाए, या फिर आपकी किस चीज़ को देख के आप इतने खुश हो जाएं या दुखी हो जाएं कि आप इंस्पायर हो जाएं उसके ऊपर लिखने के लिए। आपको ऐसे समय का वेट करना पड़ेगा, तभी जाके आप सही Poetry लिख पाओगे। इसलिए वो बोल रहा है स्लो मूवमेंट जो है ना वो कई बार बहुत कुछ कह देता है, वो एक व्यक्ति की पर्सनैलिटी के बारे में बहुत कुछ कह देता है। जो पेशेंटली काम करते हैं उनको पता बताया जाता है वो बहुत रेशनल, बहुत धैर्यवान व्यक्ति होते हैं, वो कभी भी गलत डिसीजन नहीं लेंगे, है ना, वो सही सटीक टाइम पे डिसीजन लेंगे और वो बेसिकली कभी भी अपनी मर्जी नहीं थोपते, वो सामने वाले को फ्रीडम भी प्रोवाइड करते हैं। तो to watch the rarer birds you have to go along deserted lanes and where the river flows. तो आपको रेयरर बर्ड्स देखने, मान लो सबसे हट के, एक तो होती नॉर्मल चिड़िया अपने आसपास घूमती रहती है स्पैरो, ठीक है, और आपको दूसरा आपको रेयर बर्ड देखने जो आपको आमतौर पे दिखाई नहीं देते। So to watch those rarer birds आपको क्या करना पड़ेगा, you have to go, आपको जाना पड़ेगा अलॉन्ग डेजर्टेड लेन्स, रेगिस्तानों में जाना पड़ेगा, where the river and the where the river flows, या फिर नदियों के किनारे जाना पड़ेगा। यानी कि आपको ऐसे नेचर की ऐसे अटपटे जगह जाना पड़ेगा जहाँ आप नॉर्मली जाते नहीं हो, क्योंकि ऐसी जो रेयर चीज़ अचीव होती है ना वो हमेशा टफ जगहों से अचीव होती है। क्योंकि ये इसको आप एक नॉर्मल सेंस में भी ले सकते हो कि आपको कोई ऐसी अचीवमेंट प्राप्त करनी है, ऐसा काम करना है जो कि ईजी नहीं है बेसिकली, वो मतलब हर किसी ने नहीं किया है, ऐसा काम करना है जो हर किसी ने नहीं किया, वो रेयर है वो काम। तो ऐसा चीज़ अचीव करने के लिए आपको मेहनत भी बहुत करनी पड़ेगी, आपको बड़ी समस्याओं से गुजरना पड़ेगा, बड़ी प्रॉब्लम से गुजरना पड़ेगा। तो वही बोल रहा है कि अगर रेयर बर्ड को देखना है तो आपको डेजर्ट्स में जाना पड़ेगा, नदियों के किनारे जाना पड़ेगा, in silence near the source, basically जहाँ नदियाँ बहना, बहना शुरू होती है वहाँ शांति से आपको वेट करना पड़ेगा, या फिर बाई शोर किसी किनारे पे जाना पड़ेगा, किसी नदी सागर के किनारे पे जाना पड़ेगा। रिमोट एंड थॉर्नी, किसी दूर दराज कांटे भरी जगह, ऐसी जगह जाना पड़ सकता है। Like the heart's dark floor, जैसे कि दिल के अंदर छुपा हुआ कोई गहरा राज। अब देखो यहाँ कंपैरिजन कर दिया उसने, एक तरफ तो बर्ड, बर्ड को देखने के लिए आप प्राकृतिक, आपको नेचर की टफ जगहों पे जाना पड़ेगा, वहाँ जाके आपको रेयरर बर्ड मिलेंगे, ठीक है। उसी तरीके से जिस तरीके से आपको किसी का दिल समझना है तो उसके दिल में घुसना पड़ेगा, उसके हार्ट के dark floor, heart's dark floor, यानी यहाँ डार्क फ्लोर क्या है, यहाँ डार्क फ्लोर मेटाफर है, किसके लिए मेटाफर है basically? Dark floor is a metaphor for inner feelings, अंदर की फीलिंग्स या फिर हिडन ट्रूथ्स बोल सकते हो आप, है ना। इनर फीलिंग्स किसके साथ में, हिडन ट्रूथ, यानी कि किसी का कोई सच है, किसी कोई मतलब उसका नेचर है, स्वभाव इस तरह का है, वो अपनी बातों को शेयर नहीं करता, किसी को एक्सप्रेस नहीं कर पाता। तो आपको उस अंधेरी भरी जगह, दिल के अंदर जो अंधेरी भरी जगह है जहाँ पे सारे राज छुपे हुए हैं, जहाँ पे सारी फीलिंग्स आपकी दबी हुई है, आपको उस तक पहुँचने के लिए भी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है किसी को। तो आपको अगर किसी व्यक्ति को मनाना है, जैसे फॉर एग्जांपल है Lover की बात कर रहे हैं, किसी विमेन को आपको मनाना है तो आपको उसके हार्ट के डार्क फ्लोर तक जाना पड़ेगा, उसके दिल में उस सतह तक जाना पड़ेगा जहाँ पर सारे राज छुपे हुए हैं, जहाँ पर उसकी फीलिंग्स छुपी हुई हैं, वहाँ तक पहुँचना पड़ेगा। और जो कि बिल्कुल भी टफ, मतलब ईजी काम नहीं है, टफ काम है। जैसे एक बर्ड को देखने के लिए आपको हिडन जगहों पर, डेजर्ट्स, जंगलों के अंदर, नदियों किनारे, दूर दराज कांटे भरी जगहों पर जाना पड़ेगा। तो वैसे ही एक विमेन, एक Lover, क्या करना पड़ता है एक Lover को? अपनी लेडी लव के अंतःकरण तक जाना पड़ेगा, उस हार्ट के अंदर जाना पड़ेगा, उसको समझना पड़ेगा, उसके डार्क सीक्रेट्स को समझना पड़ेगा, उसके इनर फीलिंग्स को समझना पड़ेगा। And there the women slowly turn around. और आपने ऐसा किया ना, तभी एक वुमेन स्लोली टर्न अराउंड, यानी कि वो आपको धीरे धीरे रेस्पॉन्स देना शुरू करेगी। Not only flesh and bone but myths of light with darkness at the core and senses found. वो केवल आपको अपना फ्लैश एंड बोन, या फ्लैश एंड बोन में अगेन क्या इस्तेमाल हो रहा है, ये सिनेकडकी है बॉडी के लिए। क्या यूज हो रहा है, ये सिनेकडकी इस्तेमाल है बॉडी के लिए, कि वो अपनी सिर्फ बॉडी नहीं देगी आपको, मतलब आपको फिजिकल लव ही नहीं देगी, परंतु वो आपको क्या देगी, myths of light with darkness at the core. अपने दिल के अंदर जो लाइट और डार्कनेस, यानी उसके जीवन के जो अच्छे मोमेंट हैं और जो डार्कनेस यानी बुरे मोमेंट, यानी अच्छा बुरा, अपने हर फीलिंग वो आपको सबके सीक्रेट बता देगी, सबके मिथ्स, सबके राज आपके सामने खोल के रख देगी। मतलब वो ना केवल अपनी बॉडी, अपने फिजिकल लव को आपको देगी, बल्कि अपनी इनर फीलिंग्स, आपकी सारी, अपने मन की सारी चीज़ों को आपके साथ में शेयर करेगी, वो सारे सीक्रेट्स आपके सामने रिवील कर देगी। तब, क्योंकि जब आप उसके अंतःकरण को समझोगे तब वो धीरे धीरे आपको रेस्पॉन्स करेगी, और उसके बाद में फिर वो आपको not only physically but emotionally, अपने मेंटली हर चीज़ को आपको सामने रख देगी, वो आपको दे देगी, आपको समर्पित कर देगी। है? इसी चीज़ में सही अर्थ मिलता है, सेंसेस फाउंड किस चीज़ का, but poet lost in crooked restless flight, the deaf can hear the blind recover sight. इसी चीज़ में सही अर्थ मिलता है कि एक औरत को समझने के लिए क्या करना पड़ता है, एक सही Poetry लिखने के लिए क्या करना पड़ता है, और एक रेयर बर्ड को देखने के लिए क्या करना पड़ता है। तीनों में ही आपको पेशेंटली काम करना पड़ता है और पेशेंस के साथ में आगे बढ़ना पड़ता है और उन टफ कार्यों का करना पड़ता है जो मैंने पहले समझा चुका हूँ कि बर्ड को देखने के लिए कहाँ कहाँ जाना है, ठीक है, विमेन को प्राप्त करने के लिए, उसको मनाने के लिए उसके दिल को समझने, उसके दिल के अंदर तक जाना पड़ेगा, जो कि इतना ईजी काम नहीं है, क्योंकि वहाँ तक पहुँचने के लिए धीरे धीरे आप एक एक स्टेप लोगे, धीरे धीरे जान पहचान बढ़ाओगे, फिर उसकी बातों को समझने की कोशिश करोगे, उसको सफिशिएंट टाइम दोगे, फिर उसकी फीलिंग्स को अंडरस्टैंड करोगे, अपने आप को उसके ऊपर थोपोगे नहीं, फिर धीरे धीरे वो आप उसकी बात को समझने लगोगे, उसके कैरेक्टर को समझने लगोगे, फिर उसके अंतःकरण तक पहुँचोगे। मतलब बहुत लंबा रास्ता तय करना पड़ेगा आपको, समझ गए ना बात को। तो इसी तरीके से एक Poet, उसको कविता, एक अच्छी कविता लिखने के लिए भी वैसा ही टाइम वेट करना पड़ता है जब वो बहुत उसको इमोशनली, अ, फील हो चीज़ें और उसको इंस्पिरेशन मिले। तो बोल रहा है कि इसी चीज़ में सही अर्थ है, मतलब देखा जाए तो सही तरीके से अप्रोच करने का यही तरीका है। और बोलता है the poet lost in crooked, परंतु जो पोइट्स होते हैं ना वो किस चीज़ में खो जाते हैं, क्रुक्ड एंड रेस्टलेस फ्लाइट की, ज़बरदस्ती की, रेस्टलेस फ्लाइट, बेचैनी में कविता लिखने की कोशिश करेंगे, उड़ेंगे ज़बरदस्ती, यानी कि ज़बरदस्ती पोइट्री आ नहीं रही है दिमाग में, दिल में आ नहीं रही है, परंतु नहीं, शब्दों को जोड़ जोड़ के लिखना है। तो पोइट्स यहीं पर क्रुक्ड, क्रुक्ड मतलब चालाकी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं बेसिकली, रेस्टलेस फ्लाइट है ना। वो क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि भाई हाँ मैं तो बड़ा ज्ञानी व्यक्ति हूँ, मैं वर्डों को जोड़ तोड़ के परोस दूंगा, Poet, पोएम बन जाएगी, क्या पता चलता है किसी को, बेवकूफ़ बना दूंगा दुनिया को, है ना। ऐसे नहीं होता है। ये जो तरीका अपनाते हैं ना, इसमें अक्सर पोइट्स खो जाते हैं, वो इसमें अक्सर रास्ता खो देते हैं अपना। ऐसी पोएम्स नहीं चलती हैं, वो पोएम खोखली सिर्फ शब्दों का जोड़ तोड़ होती हैं, ठीक है। Deaf can hear the blind recover sight, क्योंकि अगर आपने ऐसी कविता लिखी तो कोई नहीं पढ़ेगा, परंतु अगर आपने कविता ऐसी लिखी, कैसी लिखी, जिसमें जो आपको इमोशनली फील हुई है, जिससे आप सही में किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए हैं, अगर ऐसा वेट करके, बिल्कुल उस सही समय का वेट करके, जब सही में आपके नेचुरली वर्ड अंदर से दिल के से निकलेंगे और उन शब्दों को आप इस्तेमाल करोगे कविता में, तो जो कविता लिखी जाएगी ना उसको एक बहरा भी सुन पाएगा और एक अंधा भी देख पाएगा। यानी कि बेसिकली उस कविता का जो असर होगा ना वो ऐसा होगा कि उसे एक बहरा भी सुन पाएगा और अंधा भी देख पाएगा। कहने का मतलब वो आप दिल तक महसूस होती है, उसके लिए आपको सुनने की या देखने की आवश्यकता नहीं है बेसिकली। यानी कि उस कविता का असर ही ऐसा होगा कि सामने वाला कोई आपके सामने उस कविता को पढ़ रहा है ना, तो उसके चेहरे के हाव भाव से यहाँ पे ना, ये एक अंधा मतलब एक बहरा होगा तो उसके हाव भाव से ऐसा लगेगा, उसको पूरा फील हो जाएगा कि ये क्या बोल रहा है मतलब। और एक अंधा होता है ना, वो उसको जैसे कि ऐसा लगेगा कि वो कविता जब सुनेगा, क्योंकि अंधा सुन सकता है, जब कविता सुनेगा तो सुन के उसको पता लग जाएगा जैसे कि नज़ारे उसके सामने घूम रहे हैं, यानी उस कविता से वो फील कर लेगा, उसमें जो इमेजरी है, जो चीज़ें हैं, उसको ऐसा लगेगा मैं अंधा हूँ परंतु फिर भी मैं देख सकता हूँ उस कविता का सेंस क्या है, ठीक है। The deaf can hear the blind recover sight. तो ये चीज़ हो गई अपनी पोएम पूरी, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे एक्चुअल में देखा जाए ना, अ, ये डीफ कैन हियर और ब्लाइंड रिकवर साइट, इसमें एक्चुअल में पैराडॉक्स भी है, ठीक है, कि बहरा सुन सकता है, तो हम बोलेंगे बहरा कैसे सुन सकता है, ठीक, परंतु बहरा सुन सकता है, ये सच बोल रहा है, ये फैक्ट है। पैराडॉक्स में हंसी मजाक नहीं होता, उसमें दो कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ों को हम रखते हैं परंतु उसमें सच होता है। वो ऐसा लगेगा कि क्या है, बहरा सुन सकता है, परंतु इस Poet सही बोल रहा है, बहरा सुन सकता है, उसने प्रूव किया है कैसे, तो ठीक है, ये पैराडॉक्स हो गया कि जो कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ें हैं वो सही सिद्ध कर रहा है, मतलब कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ें इस्तेमाल कर रहा है जो कि ऐसे नेचुरल वे में देखा जाए तो वो पॉसिबल नहीं है कि बहरा सुन सकता है, पॉसिबल नहीं है, परंतु Poet ने इसको सही प्रूव करके दिखाया है, उसने इसको सच बताया है, इसलिए ये पैराडॉक्स है कि कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ें परंतु फैक्ट। तो बच्चों ये हो गई अपनी पोएम। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो ना तो भैया कमेंट बॉक्स में पूछ लेना कि सर ये चीज़ समझ में नहीं आई, मैं बता दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, see you soon, take care.